सुपर CM के दबाव में ये हेलीकॉप्टर खरीद रहे हैं, सौ करोड़ के, ढाई सौ करोड़ के जेट विमान खरीद रहे हैं। और सुपर CM के पिताजी बड़े भाई ने कहा कि आपको देश भ्रमण करना है क्योंकि आपको प्रधानमंत्री बनना है। हम तो देखना चाहते हैं कि मुख्यमंत्री जी जो जहरीली शराब से सौ लोग मरे उस परिवार के आंसू पोंछने जाएंगे, वो अनाथ बच्चे के मुआवजा देंगे। शराब के नाम पर जो नौजवानों का एक नया अपराधी का गैंग खड़ा हो गया, शराब माफियाओं के द्वारा जो गैंग खड़ा किया है, उसकी आप समीक्षा करेंगे। मुख्यमंत्री जी का तो हर साल यात्रा के नाम पर पिकनिक मनाने का उनका शौक रहता है। जो विधवा हो गया अपराधी की गोली से उसको तो मुआवजा दीजिए, जिसको बलात्कार करके मार दिया उसको तो मुआवजा दीजिए, जिसके घर के अंदर संपत्ति लूट ली उसको मुआवजा दीजिए मुख्यमंत्री जी। तो जिस जिले के अंदर आप जाइएगा उस जिले के अंदर हम लोग भी शराब से जो धन कुबेर बना है और शराब से जो शराब माफियाओं के द्वारा अपराधी का गैंग खड़ा हुआ और अपराध बढ़ा है और अपराध की गोली से जो लोग मरा है उन लोगों से हम लोग बैठेंगे और मिलेंगे। आपको जो झूठा सपना दिखाया है आपकी कुर्सी छीनने के लिए, उस जेट विमान और हेलीकॉप्टर का आप उपयोग नहीं कर पाइएगा कि मार्च के बाद आप पद पर रहेंगे कि न रहेंगे, ये आप भी समझ रहे हैं। किसी भी दिन आपकी कुर्सी खींची जा सकती है। माननीय मुख्यमंत्री जी बड़ा जिम्मेवार व्यक्ति के रूप में जाने जाते थे। सत्रह वर्ष में अपने अय्याशी के लिए, अपने सुख सुविधा के उपभोग के लिए एक भी हेलीकॉप्टर इन्होंने नहीं खरीदा, न विमान खरीदा। अब किसके दबाव में, सुपर CM के दबाव में ये हेलीकॉप्टर खरीद रहे हैं, सौ करोड़ के, ढाई सौ करोड़ के जेट विमान खरीद रहे हैं। और सुपर CM के पिताजी बड़े भाई ने कहा कि आपको देश भ्रमण करना है क्योंकि आपको प्रधानमंत्री बनना है, और उसके चक्रव्यूह में ये फंसते जा रहे हैं। और आज उस चक्रव्यूह का परिणाम है कि बिहार की जनता की गाढ़ी कमाई साढ़े तीन सौ करोड़ जेट विमान और हेलीकॉप्टर में लगा रहे हैं, जबकि पहले से दो दो यहाँ है। उसकी मरम्मती या उसके रखरखाव या लीज पर लेकर के भी ये व्यवस्था चलाते हैं, बहुत स्टेट चलाता है।
अब इसके नाम पर फिर करोड़ों रुपया मेंटेनेंस में खर्च करेंगे। मतलब कैसे भ्रष्टाचार करप्शन का रास्ता बन सकता है? ये सब व्यवस्था फिर से शुरू हो रही है। और मुख्यमंत्री जी, आपको जो झूठा सपना दिखाया है आपकी कुर्सी छीनने के लिए, उस जेट विमान और हेलीकॉप्टर का आप उपयोग नहीं कर पाइएगा कि मार्च के बाद आप पद पर रहेंगे कि न रहेंगे, ये आप भी समझ रहे हैं। किसी भी दिन आपकी कुर्सी खींची जा सकती है। 2025 तक तो आपको कुर्सी पर कतई नहीं रहने देगा बड़े भाई। सारी तैयारी हो चुकी है। आप हमारे मुख्यमंत्री रहे हैं और आपके कैबिनेट के हम सदस्य रहे हैं, तो मैं आपको सावधान कर देता हूं कि उसके चक्रव्यूह में भ्रष्टाचारियों की गोद में बैठ गए हैं, उस आवरण से पूरी तरह से आपको ढक लेगा। समय रहते आप बच जाइए, जनता के हित में आप जनता के पैसे का दुरुपयोग मत करिए। बिहार की जनता, बिहार के गरीब लोगों के बच्चे आज विद्यालय में, भवन में कक्ष नहीं है, बाहर ठंड में ठिठुर रहा है, टीचर नहीं है, शिक्षक अभ्यर्थी रोड पर धरना प्रदर्शन कर रहा है, लाठी से भी पीट रहे हैं। आपके शिक्षा मंत्री उन्हीं लोगों की जमात से हैं, कोई सहानुभूति नहीं है। आप क्या कर रहे हैं?
नीतीश जी यात्रा पर निकलने वाले हैं, कांग्रेस की भी यात्रा होने वाली है, राहुल गांधी पटना आने वाले हैं, बिहार आने वाले हैं।
देखिए, मुख्यमंत्री जी का तो हर साल यात्रा के नाम पर पिकनिक मनाने का उनका शौक रहता है। कई यात्रा उन्होंने की है, तेरहवा तेरह यात्रा हो गया है, चौदहवा है। और इस यात्रा में हम तो देखना चाहते हैं कि मुख्यमंत्री जी जो जहरीली शराब से सौ लोग मरे, उस परिवार के आंसू पोंछने जाएंगे, वो अनाथ बच्चे के मुआवजा देंगे। शराब के नाम पर जो नौजवानों का एक नया अपराधी का गैंग खड़ा हो गया, शराब माफियाओं के द्वारा जो गैंग खड़ा किया है, उसकी आप समीक्षा करेंगे? आपके थाने के अंदर, जिले के अंदर, पुलिस महकमा में जो धन कुबेर शराब के माफियागिरी करवाकर बन गया है, क्या उसकी समीक्षा करेंगे? क्या उस बच्चों की समीक्षा करेंगे जिसको विद्यालय में भवन नहीं और टीचर नहीं है? करेंगे ये सब समीक्षा? अगर जो ये सब समीक्षा नहीं करेंगे मुख्यमंत्री जी, तो जिस जिले के अंदर आप जाइएगा उस जिले के अंदर हम लोग भी शराब से जो धन कुबेर बना है और शराब से जो शराब माफियाओं के द्वारा अपराधी का गैंग खड़ा हुआ और अपराध बढ़ा है और अपराध की गोली से जो लोग मरा है उन लोगों से हम लोग बैठेंगे और मिलेंगे। जो भी बिहार के अंदर अपराधियों की गोली से हत्या, लूट, अपहरण, बलात्कार में जिसकी मृत्यु हुई है, जिसका परिवार प्रभावित हुआ है, उन तमाम परिवारों को हम लोग एक जगह बुला करके बैठेंगे, उन लोगों से मिलेंगे, उनकी सूचीबद्ध करेंगे और उनको मुआवजा देने के लिए आपको विवश करेंगे, क्योंकि वो तो कोई गलत काम नहीं किया। जो विधवा हो गया अपराधी की गोली से उसको तो मुआवजा दीजिए, जिसको बलात्कार करके मार दिया उसको तो मुआवजा दीजिए, जिसके घर के अंदर संपत्ति लूट ली उसको मुआवजा दीजिए। मुख्यमंत्री जी ये समीक्षा करिए, कानून व्यवस्था का राज स्थापित करिए, करनी कथनी एक करिए।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।